Class 10th के एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 4 है हमारे सामने, जिसमें कह रहा है given that H C F of 306 and 657 equals to 9। हमें एच सी एफ दिया गया है 306 और 657 का 9। हमें निकालना है फाइंड एल सी एम, हमें एल सी एम निकालना है इन्हीं का, 306 और 657 का एल सी एम फाइंड करना है। तो इसमें हमें सिंपल आइडेंटिटी यूज करनी है। हमारा फर्स्ट नंबर क्या है, first number equals to 306, second number, second number है 657 और H C F, H C F equals to 9। ये सब चीज़ें हमें गिवन है, हमें निकालना है एल सी एम, ठीक है, एल सी एम हमें फाइंड करना है। तो सिंपल जो हमारी आइडेंटिटी है उसको लगा देंगे। आइडेंटिटी क्या है हमारी, एल सी एम मल्टीप्लाई में H C F equals to product of two number, product of two numbers. Value put कर देंगे। एल सी एम ये हमें निकालना है तो ये एज इट इज आ जाएगा, मल्टीप्लाई में H C F, H C F की वैल्यू कितनी है 9, तो 9 लिख देंगे इसकी जगह। प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, जो हमारे दो नंबर्स हैं जिनका भी हम एम ए एच सी एफ या एल सी एम निका-, एच सी एफ दे रखा है या एल सी एम निकालना है, उन दोनों का प्रोडक्ट, तो 306 मल्टीप्लाई में 657, 306 मल्टीप्लाई में 657। प्रोडक्ट क्या होता है, मल्टीपल, ठीक है। तो L C M, L C M की वैल्यू निकालनी है तो इसके अलावा जो भी है हमारा 9 है, इसके दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे, ये इधर मल्टीप्लाई में तो उधर जाके हो जाएगा डिवाइड में। तो एल सी एम क्या होगा हमारा, L C M equals to 306 multiply में 657 डिवाइड बाई 9। 9 को हम इस तरफ ले आए, 9 से थ्री जीरो थ्री जीरो सिक्स को कैंसिल आउट करेंगे तो नाइन, 9 के टेबल में 30 कब आता है, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, बचेगा यहाँ पर 3 और 6, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो 34 मल्टीप्लाई में 657, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा two two three three eight, twenty two thousand three hundred thirty eight, L C M आ जाएगा हमारा ये, ठीक है, यही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा।